नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand Gk Very Easy Tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand important objective question part 28 के बारे में। और आज का एक कलेक्शन आप लोगों के लिए काफ़ी अल्टीमेट है, काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम इस पॉइंट से पूछे जाते हैं, तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। और आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं प्लीज़ अपना फीडबैक हमें दीजिएगा। इससे पहले मैं इसके ऊपर 27 पार्ट ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिएगा, क्योंकि आने वाले एग्जाम्स में हो सकता है आपके क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जा सकें, ठीक है। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बगल में जो बेल आइकन की की बनी हुई आ रही है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहे। तो दोस्तों लेट ना करते हुए शुरू करते हैं। आज का जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव पार्ट है 28, ठीक है। इसमें हम बात करेंगे उत्तराखंड में जो भी हमारे प्रसिद्ध मंदिर हैं उनकी स्थापना किसने करी तथा उसका जीर्णोद्धार किसने किया, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे। और दोस्तों अगर इस वीडियो में कुछ मिस्टेक होती है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि ये जो टॉपिक है काफी कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। इसमें काफी क्वेश्चन, काफी जो हमारे कंफ्यूजन्स हैं वो क्लियर नहीं हो पाते हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली हम बात करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो आप इसे लास्ट तक देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। तो हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था। तो दोस्तों बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण हमारा कराया था किसने? अजय पाल ने स्टार्ट कराया था। दोस्तों बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण किसने स्टार्ट कराया था? अजय पाल ने स्टार्ट कराया था, लेकिन एट लास्ट वन किसी कत्यूरी शासक ने इसे कंप्लीट कराया था, जिसका नाम अभी तक प्रकाश में नहीं आया है। बद्रीनाथ मंदिर कहाँ स्थित है आप सभी लोगों को पता होगा, ये मंदिर हमारा चमोली में स्थित है, ठीक है। तो बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था दोस्तों? अजय पाल तथा कत्यूरी शासकों ने मिलकर बनाया था, मेनली अजय पाल ने कराया था। और बद्रीनाथ और केदारनाथ के ऊपर मैं एक स्पेशल वीडियो बना चुका हूँ, जो कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसमें से उसे देख लीजिएगा, ठीक है। और वही क्वेश्चन पूछा जाए अगर दोस्तों, जैसा कि हमारा पांचवा क्वेश्चन है कि बद्रीनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया, तो बद्रीनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार कराया दोस्तों हमारा शंकराचार्य जी ने, ठीक है। अगर निर्माण पूछा जाए तो अजय पाल और कत्यूरी शासकों द्वारा किया गया था, और अगर जीर्णोद्धार पूछा जाए तो शंकराचार्य जी द्वारा कराया गया था। तो दोस्तों जो बद्रीनाथ मंदिर है आप सभी लोग जानते होंगे चमोली में स्थित है और इसे भारत के चार धामों में से या देश के चार धामों में से एक धाम कहा जाता है, ठीक है, बद्रीनाथ मंदिर को। और दोस्तों पुराणों में इसके अलग अलग नाम मिलते हैं, जैसे कि विशाल बद्री, मुक्तिप्रदा, योग सिद्धा, बद्रीवन, बद्रिकाश्रम, विशाला, नर नारायण श्रम आदि नामों से कहकर हमारा बद्रीनाथ को संबोधित किया गया है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों ऐसा माना जाता है यह जो बद्रीनाथ मंदिर है यह नीलकंठ पर्वत शिखर पर स्थित है, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी है कि बद्रीनाथ मंदिर कौन से शिखर पर स्थित है? यह नीलकंठ पर्वत शिखर पर स्थित है और नर तथा नारायण नामक दो पर्वत श्रेणियों के बीच में स्थित है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नर नारायण पर्वत श्रेणी के बीच में कौन सा मंदिर स्थित है या कौन सा धाम स्थित है? बद्रीनाथ धाम स्थित है, ठीक है। और इस जो मंदिर के द्वार है दोस्तों अप्रैल और मई के महीने में खुलते हैं और बंद कब होते हैं दोस्तों? नवंबर के टाइम पे ये बंद हो जाते हैं, ठीक है। और जो इस मंदिर के पुजारी हैं दोस्तों, बद्रीनाथ मंदिर के पुजारियों को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया, तो इनको कहा जाता है रावल, ठीक है, रावल कहा जाता है। और रावल का अर्थ है दोस्तों शंकराचार्य जी के वंशज थे, ठीक है। और बद्रीनाथ मंदिर हमारा कितने भागों में बटा है? तो ये मेनली तीन भागों में बटा है दोस्तों, सिंहद्वार, मंडल और गर्भगृह। तो ये भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, बद्रीनाथ मंदिर तीन भागों में बटा है, सिंहद्वार, मंडल और गर्भगृह, ठीक है। और इसमें जो भगवान विष्णु की मूर्ति है दोस्तों, जो मूर्ति है या प्रतिमा है वह कौन से कलर की है? काले रंग की है, ठीक है दोस्तों। और यह काले रंग की कैसे हुई अगर ये पूछा जाए, या ये जो मूर्ति है दोस्तों भगवान विष्णु की, ये खंडित मूर्ति भी है, ठीक है, क्योंकि जब शंकराचार्य जी ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था तो ये जो मूर्ति थी, ये जो वहाँ पे नारद कुंड स्थित है दोस्तों, बद्रीनाथ मंदिर के ही आसपास नारद कुंड में, नारद कुंड में ये मूर्ति गिरी हुई थी, तो वहीं से उन्होंने मूर्ति को उठवाया, तो उठवाने के चक्कर में वो मूर्ति थोड़ा सा डैमेज हो गई, यानी कि ये खंडित हो गई थी, ठीक है। तो भगवान विष्णु की खंडित मूर्ति कहाँ स्थित है अगर ये भी पूछा जा सकता है, तो ये बद्रीनाथ मंदिर में ही स्थित है, ठीक है। और इसके आसपास काफ़ी चीज़ें हैं जो मैंने आपको उस वीडियो में बता रखी है, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों दूसरा कि केदारनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो केदारनाथ मंदिर का निर्माण कराया था दोस्तों शंकराचार्य जी ने, जो कि बलौंदी साहब की बुक में मैंने ये डिटेल देखी है, ठीक है, वरना मेरे को कहीं इसके बारे में डिटेल नहीं मिली। तो केदारनाथ मंदिर का निर्माण कराया था शंकराचार्य जी ने, और वही क्वेश्चन पूछा जाए कि केदारनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था, तो केदारनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था हमारा कत्यूरी शासकों द्वारा, ठीक है, कत्यूरी शासकों द्वारा इसका जीर्णोद्धार कराया गया था। इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो आप वो भी देख लीजिएगा। और केदारनाथ मंदिर कहाँ स्थित है ये आप सभी लोग को पता होगा, रुद्रप्रयाग, ठीक है, और किससे रिलेटेड है? भगवान शिव से संबंधित मंदिर है, ठीक है। तो दोस्तों जो एक केदारनाथ मंदिर है, ये जो मंदिर है ना दोस्तों, ये मंदाकिनी नदी के शीर्ष पर स्थित है, ठीक है, यानी कि मंदाकिनी नदी के शीर्ष पर स्थित मंदिर कौन सा है? तो केदारनाथ मंदिर है दोस्तों। और यहाँ पर जो हमारे भगवान शिव के द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग कहाँ स्थित है, अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये भी हमारा केदारनाथ में स्थित है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर इसके आसपास में शिव कुंड भी है, रुद्र कुंड भी है। रुद्र कुंड यानी कि लाल पानी का कुंड किसे कहा जाता है? रुद्र कुंड को कहा जाता है। कहाँ स्थित है? केदारनाथ में स्थित है, ठीक है। और केदारनाथ मंदिर के निकट ही दोस्तों क्या है? शंकराचार्य जी की समाधि स्थल है, ठीक है। तो शंकराचार्य जी का समाधि स्थल कहाँ स्थित है, डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये केदारनाथ के पास ही स्थित है, ठीक है। और काफी अलग अलग फैक्ट्स हैं इसमें कि ऐसा माना जाता है कि पुरंदर पर्वत भी इसी के आसपास है और ये खर्चाखंड और भरतखंड शिखरों के पास स्थित है, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैं आपको उस वीडियो में बता चुका हूँ, तो आप वो प्लीज देख लीजिएगा, वो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अगला हमारा दोस्तों तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि यमुनोत्री मंदिर का निर्माण किसने कराया था, ठीक है। तो दोस्तों यमुनोत्री मंदिर का निर्माण कराया था, ये कराया था प्रताप शाह जी ने। और कब कराया था दोस्तों? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, अकॉर्डिंग टू परीक्षावाणी, ठीक है। ये मैं आपको सोर्स भी दे रहा हूँ। और वहीं पूछा जाए कि यमुनोत्री मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था, तो इस कराया था जयपुर की महारानी गुलेरिया ने, ठीक है। तो यमुनोत्री मंदिर का निर्माण कराया था हमारा प्रताप शाह जी ने, और यमुनोत्री मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था दोस्तों? जयपुर की महारानी गुलेरिया जी ने। और दोस्तों यमुनोत्री मंदिर हमारा कहाँ स्थित है, तो ये आप सभी लोगों को पता होगा, ये उत्तरकाशी में स्थित है। डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और यमुनोत्री मंदिर से ये दोस्तों क्या होता है, यमुनोत्री मंदिर से जो हमारी यमुना नदी है उसका उद्गम स्थल माना जाता है हमारा यमुनोत्री नदी, यानी कि यमुनोत्री मतलब जो यमुनोत्री मंदिर है उसके आसपास ही एक बंदरपूंछ ग्लेशियर है जहाँ से यमुना नदी का उद्गम स्थल माना जाता है, ठीक है, बंदरपूंछ ग्लेशियर से। और उत्तराखंड के प्रमुख ग्लेशियर के ऊपर मैं आपको वीडियो दे चुका हूँ। और दोस्तों ये जो बंदरपूंछ ग्लेशियर है ना, इसको प्राचीन समय में कालिंदी पर्वत भी कहा जाता है, ठीक है। कालिंदी पर्वत किस पर किसे कहा जाता है, तो दोस्तों ये बंदरपूंछ ग्लेशियर को ही कहा जाता था मेनली। तो ये भी डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन हो सकता है, पूछा जाता है। तो कालिंदी पर्वत कहाँ स्थित है दोस्तों? ये भी हमारा यमुनोत्री यानी कि उत्तरकाशी में स्थित है, ठीक है। अब दोस्तों जो एक कालिंदी नाम है ये आया कैसे, ठीक है। तो जो कालिंदी है दोस्तों, कालिंदी को जो हमारे शास्त्र हैं, शास्त्रों में दोस्तों सूर्य की पुत्री कहा गया है, शनि तथा यम की बहन कहा गया है, तथा हमारी कृष्ण की एक पटरानी भी कहा गया, तो इसीलिए ये पॉइंट हमारा आता है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों चौथा कि गंगोत्री मंदिर का निर्माण किसने कराया था, ठीक है। तो गंगोत्री मंदिर का निर्माण कराया था दोस्तों हमारा अमर सिंह थापा जी ने, ठीक है। और गंगोत्री मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था दोस्तों, आठवां क्वेश्चन, तो ये कराया था जयपुर के राजा जो थे हमारे माधो सिंह जी ने, ठीक है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गंगोत्री कहाँ स्थित है, आप सभी लोग को पता होगा, उत्तरकाशी जिले में स्थित है गंगोत्री, ठीक है। और इसका जो निर्माण काल है दोस्तों अठारहवीं सदी के आसपास का माना जाता है, और इसके जो कपाट है अप्रैल के टाइम पे खुलते हैं, ठीक है। और शीत ऋतु में यानी कि मेनली बंद अक्टूबर नवंबर के टाइम पे इसके भी कपाट, ठीक है, बंद हो जाते हैं, ठीक है। ऐसे ही हमारा यमनोत्री मंदिर का भी है, उसके कपाट भी खुलते हैं गर्मियों के टाइम पे, और ठंडों के टाइम पे उसके कपाट भी क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, ठीक है। और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों इससे रिलेटेड। गोमुख शायद गंगोत्री के ही पास है, जहाँ से गंगा नदी का उद्गम स्थल माना जाता है, ठीक है। गोमुख से गंगोत्री के ही पास है, गंगोत्री मंदिर के आसपास ही। तो ये सब चीज़ें आप देख लीजिएगा, वीडियो काफ़ी लंबी चली जाएगी। अगला हमारा नवा क्वेश्चन है दोस्तों कि पूर्णागिरी देवी पीठ की स्थापना किसने करी थी? तो दोस्तों पूर्णागिरी देवी पीठ की स्थापना करी थी हमारी शंकराचार्य जी ने, जो कि कहाँ स्थित है, चमोली में स्थित है, ठीक है। जोशीमठ, मेनली जोशीमठ में स्थित है, चमोली में। तो पूर्णागिरी देवी पीठ दोस्तों, ठीक है, अगर पूर्णागिरी शक्तिपीठ पूछा जाएगा ना, तो पूर्णागिरी शक्तिपीठ कहाँ स्थित है, चंपावत में स्थित है, ठीक है। तो ये इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, पूर्णागिरी देवी पीठ कहाँ स्थित है, जोशीमठ में स्थित है, यानी कि चमोली में। किसने स्थापना करी थी, शंकराचार्य जी ने। वहीं अगर प्रमा पूर्णा देवी शक्तिपीठ कहा जाएगा तो शक्तिपीठ हमारा कहाँ स्थित है दोस्तों, ये है चंपावत जिले में स्थित है, ठीक है। अगला हमारा दसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ओंकारेश्वर शिव मंदिर ऊखी मठ का निर्माण किसने करवाया था? तो ओंकारेश्वर शिव मंदिर जो कि कहाँ स्थित है, सबसे पहली चीज है ये ओखीमठ में स्थित है। इसका निर्माण किसने कराया था, इसका निर्माण भी हमारा शंकराचार्य जी ने ही करवाया था। तो पूर्णागिरी देवी पीठ कहाँ स्थित है, जोशीमठ यानी कि चमोली में स्थित है, ठीक है। इसका निर्माण किसने कराया था, शंकराचार्य जी ने कराया था। जो ओंकारेश्वर शिव मंदिर है ये कहाँ स्थित है दोस्तों, ऊखीमठ यानी कि रुद्रप्रयाग में स्थित है। इसका निर्माण भी हमारा शंकराचार्य जी ने कराया था, ठीक है। केदारनाथ मंदिर का निर्माण शंकराचार्य जी ने कराया था। बद्रीनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार शंकराचार्य जी ने कराया था। शंकराचार्य जी का समाधि स्थल कहाँ है, केदारनाथ के पास में ही है, ठीक है। और भी काफी चीजें आगे देखते हैं। अगला हमारा ग्यारहवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दोस्तों बाणासुर गढ़ मंदिर या लमगैड़ी बामसू मंदिर कहाँ स्थित है? बाणासुर गढ़ मंदिर को ही लमगैड़ी बामसू मंदिर भी कहा जाता है, तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा दोस्तों। बाणासुर गढ़ मंदिर और लमगैड़ी बामसू मंदिर हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए। तो ये कहाँ स्थित है, मेनली ये रुद्रप्रयाग में स्थित है। और इसका निर्माण किसने कराया था दोस्तों, बाणासुर ने करवाया था, ठीक है। और वहीं पूछा जाए कि बाणासुर का किला कहाँ स्थित है, तो बाणासुर का किला स्थित है हमारा चंपावत में, उत्तराखंड के फेमस किले। ये मैं वीडियो बना चुका हूँ, इसको भी आप देख लीजिएगा, आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगी, उसमें मैंने सारा कवर अप कर रखा है। तो बाणासुर गढ़ मंदिर या लमगैड़ी बामसू मंदिर कहाँ स्थित है, रुद्रप्रयाग में स्थित है। इसका निर्माण बाणासुर ने कराया था। और बाणासुर का किला कहाँ स्थित है, ये चंपावत में स्थित है, ठीक है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों बारहवां कि शंकर मठ कहाँ स्थित था, इसका निर्माण किसने कराया था? तो शंकर मठ भी हमारा कहाँ स्थित है, श्रीनगर में स्थित है। इसका निर्माण शंकराचार्य जी द्वारा ही कराया गया था।
सो शंकर मठ श्रीनगर, और इसका निर्माण शंकराचार्य जी कराया, द्वारा कराया गया था, ठीक है। अगला हमारा तेरहवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि केशोराय मठ कहाँ स्थित था, इसका निर्माण किसने कराया था? तो केशोराय मठ हमारा स्थित है दोस्तों श्रीनगर में, और इसका निर्माण कराया था केशवराय जी ने, ठीक है। केशवराय द्वारा इसका निर्माण कराया गया था, ठीक है। अगला हमारा चौदहवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि नैना देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो आप सभी लोगों को पता होगा नैना देवी मंदिर हमारा नैनीताल में स्थित है, ठीक है। और इसका निर्माण किसने कराया था दोस्तों? ये कराया था मोतीराम शाह जी ने, ठीक है। तो मोतीराम शाह जी ने नैना देवी मंदिर का निर्माण कराया था, ठीक है। और ऐसा माना जाता है दोस्तों कि 1880 में भूस्खलन के कारण यह मूर्ति नैना देवी मंदिर की जो मूर्ति थी नैना देवी माता की वो दब गई थी, लेकिन अठारह सौ बयासी में उसका पुनर्निर्माण कराया था हमारा किसने? मोतीराम शाह जी ने, ठीक है। वैसे मंदिर तो काफी पहले बन गया था। तो डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछा गया था जाता है दोस्तों कि किस ईस्वी में भूस्खलन के कारण नैना मतलब कौन से मंदिर की मूर्ति भूस्खलन के कारण डैमेज हो गई थी? तो नैना देवी मंदिर की कब दोस्तों? 1880 में। तो ऐसे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगला हमारा पंद्रहवां और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि कैंची धाम मंदिर कहाँ स्थित है? तो कैंची धाम मंदिर दोस्तों भवाली में स्थित है, नैनीताल जनपद में, ठीक है, हल्द्वानी से लगभग लगभग तीस किलोमीटर आगे। और इसकी स्थापना किसने करी थी अगर ये पूछा जाए तो कैंची धाम की स्थापना की थी बाबा नीम करौली महाराज जी के द्वारा, ठीक है। बाबा नीम करौली महाराज जी ने, नीम करौली महाराज काफी प्रसिद्ध बाबा थे दोस्तों, इनसा जो गुटेनबर्ग फेसबुक के मालिक, अमेजन के मालिक, कुछ काफी बड़े बड़े लोगों से इनके संबंध है, काफी भक्त हैं इनके, ठीक है। तो नीम करौली महाराज का जो धाम था उसको कहा जाता है कैंची धाम, ठीक है। और कहाँ स्थित है? भवाली में स्थित है। अगला हमारा सोलहवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि घोड़ाखाल गोलू देवता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये दोस्तों घोड़ाखाल में स्थित है, कौन से जनपद में? नैनीताल जनपद में स्थित है, ठीक है। इसका निर्माण किसने कराया था? बाज बहादुर चंद ने कराया था, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया। ऐसे ही इससे रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों, एक हथिया देवाल जो हमारा शिवजी का मंदिर है, इसका निर्माण किसने कराया था? तो सबसे पहले बात करते हैं कि एक हथिया देवाल है कहाँ। तो एक हथिया देवाल मंदिर हमारा काफी बार मैं बता चुका हूँ, यह हमारा थल यानी कि पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। शिवजी का ऐसा मंदिर है दोस्तों, शिवजी का एकमात्र ऐसा मंदिर जहां पूजा नहीं होती है, ठीक है। और यही शिवजी का एकमात्र ऐसा मंदिर या एक ऐसा मंदिर जहां ओनली जनेऊ संस्कार होते हैं और कोई पूजा नहीं होती है। तो ओनली सिर्फ जनेऊ संस्कार कौन से मंदिर में होते हैं? तो एक हथिया दीवार मंदिर में होते हैं, जो कि हमारा थल में स्थित है। इसका निर्माण कराया था बाज बहादुर चंद जी ने। और ऐसा मंदिर जिसमें शिव की पूजा नहीं होती है वह है एक हथिया देवाल, इसमें शिव की पूजा नहीं होती क्योंकि शिव जी का मुंह दक्षिण की ओर को। इसका निर्माण कराया था बाज बहादुर चंद ने। अठारहवां हमारा काफी इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि वीरणेश्वर मंदिर यानी कि जो शिव जी का मंदिर है वीरणेश्वर मंदिर जो कि अल्मोड़ा में स्थित है, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था दोस्तों इसका निर्माण कल्याण चंद जी ने। और कब कराया था? 730 से 745 ईस्वी के बीच में वीरणेश्वर मंदिर अल्मोड़ा का निर्माण कल्याण चंद ने कराया था। अगला हमारा उन्नीसवां इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि रामशिला मंदिर कहाँ स्थित है, ठीक है, तथा इसका निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों रामशिला मंदिर हमारा अल्मोड़ा में स्थित है और इसे प्रेजेंट टाइम में इसे कहा जाता है मल्ला महल या अष्टदुर्ग महल भी रामशिला मंदिर को ही कहा जाता है, ठीक है। जहां पर अभी प्रेजेंट में वहां शायद डीएम कोर्ट, डीएम ऑफिस है, ठीक है, मेनली मल्ला महल, ठीक है। मल्ला महल किला किसने बनाया? रुद्रचंद ने बनाया, मैंने आपको बताया उत्तराखंड इतिहास की सीरीज में, अगर आपने नहीं देखी है तो वो भी देख लीजिएगा काफी डिटेल में। तो रामशिला मंदिर कहाँ स्थित है? सबसे पहली बात आती है तो ये अल्मोड़ा में स्थित है। इसका ही दूसरा नाम क्या है? मल्ला महल या अष्टदुर्ग महल। अष्टदुर्ग महल किसका दूसरा नाम है? मल्ला महल का नाम है और रामशिला मंदिर भी मल्ला महल में ही स्थित है, तो इसका निर्माण कराया था राजा रूपचंद ने, ठीक है, रुद्रचंद ने, ठीक है, रुद्रचंद के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था, ठीक है। अगला हमारा बीसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि नंदा देवी मंदिर जो कि अल्मोड़ा में स्थित है, इसका निर्माण कार्य किसने कराया था? तो दोस्तों नंदा देवी मंदिर का निर्माण कराया था दोस्तों हमारा ज्ञानचंद जी ने, ठीक है, ज्ञानचंद, क्योंकि ये बधानगढ़ युद्ध युद्ध होने के पश्चात दोस्तों ये वहां से नंदा की देवी की मूर्ति लाया था, सोने की मूर्ति, जो कि इसने अल्मोड़ा मंदिर में स्थापित कराई थी, इसीलिए नंदा देवी मंदिर का निर्माण किसने कराया था? ज्ञानचंद ने। और कहीं कहीं दोस्तों आपको इसका बाज बहादुर चंद भी दिखाया जाएगा अलग अलग बुक्स में, लेकिन इसका राइट आंसर ज्ञानचंद है। अजय राउत की बुक के अकॉर्डिंग आप इसका प्रूफ भेज सकते हैं, ठीक है। और कहीं कहीं इसका आंसर दोस्तों परीक्षा वाणी में तो कमिश्नर ट्रेल भी दिया गया है, ठीक है। तो अब ये क्या कॉम्बिनेशन है ये मैं कह नहीं सकता हूँ, ठीक है, तो आप दोनों याद कर लीजिएगा, हो सकता है कुछ भी आपके काम आ जाए। अगला हमारा इक्कीसवां क्वेश्चन, कटारमल सूर्यदेव मंदिर उत्तराखंड में मात्र एक मतलब उत्तराखंड शैली का मंदिर, सूर्य का सूर्यदेव का प्रथम मंदिर कटारमल सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है दोस्तों? अल्मोड़ा में कोसी नदी के किनारे पर स्थित है, ठीक है। किसने बनाया था इसका निर्माण, किसने कराया था दोस्तों? इसका निर्माण कराया था हमारा राजा कटारमल ने। उत्तराखंड शैली में निर्मित सूर्यदेव मंदिर है हमारा ये कटारमल सूर्यदेव मंदिर, जो कि हमारा अल्मोड़ा जिले में पड़ता है, ठीक है, कोसी के पास में। अगला हमारा बाईसवां क्वेश्चन की सोमेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था, ये कहाँ स्थित है? तो सोमेश्वर मंदिर दोस्तों अल्मोड़ा में स्थित है और इसका निर्माण कराया था डायरेक्टली सोमचंद ने, ठीक है, सोम से सोमेश्वर, सोम से सोमचंद, ठीक है। अगला हमारा तेईसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जागेश्वर मंदिर समूह कहाँ स्थित था, इसका निर्माण किसने कराया था? तो जागेश्वर मंदिर समूह आप लोगों को पता है उत्तराखंड का पांचवा धाम नाम से इसे जाना जाता है, ठीक है। चार धाम आपको बताइए, बद्रीनाथ, केदारनाथ और रुद्र और सॉरी गंगोत्री, यमनोत्री, जो कि मैं आपको पीछे बता चुका हूँ। अब आया जागेश्वर मंदिर समूह हमारा एक बसता है, तो इसका निर्माण किसने कराया? तो इसका निर्माण कराया दोस्तों कत्यूरी राजा शालिवाहन देव ने जागेश्वर मंदिर समूह का निर्माण कराया है। मेनली ये कत्यूरी तथा चंदू का मिक्सअप मंदिर माना जाता है दोस्तों, ठीक है। चंदू ने भी यहाँ पे काफी मंदिर बनाया। रुद्रचंद की मूर्ति अपनी रानी के साथ कहाँ स्थित है? यहीं स्थित है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट है इससे रिलेटेड, तो आप इसे देख लीजिएगा। तो जागेश्वर मंदिर समूह कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा में स्थित है। इसका निर्माण कत्यूरी राजा शालिवाहन देव ने कराया था, ठीक है। दो जागेश्वर है दोस्तों, एक तो वृद्ध जागेश्वर नाम से भी फेमस है, एक जवान जागेश्वर, इस टाइप से कुछ है, ठीक है। अगला हमारा चौबीसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि जागेश्वर में नवदुर्गा, महिषादिनी, लुकलीस, नटराज मंदिरों का निर्माण किसने कराया था? तो ये इष्टगण ने कराया था। इष्टगण का पुत्र कौन था दोस्तों? भूदेव था। भूदेव ने क्या कराया था? बैजनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। अगर आप लोगों को पता हो, मैंने आपको उत्तराखंड डिटेल में, हिस्ट्री में डिटेल में ये बता रखा है ये सब कुछ। इष्टगण, ललित पुत्र भूदेव जो कि कार्तिकेयपुर या कत्यूरी राज उनसे संबंधित है, तो वो देख लीजिएगा। तो नवदुर्गा महिषार में जो क्वेश्चन पूछा जाए, नवदुर्गा मंदिर, महिष मर्दिनी मंदिर, लुकलीस मंदिर, नटराज मंदिर कहाँ स्थित है? तो डायरेक्टली ये अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है। अल्मोड़ा में कहाँ? जागेश्वर क्षेत्र में। इसका निर्माण किसने कराया था? इष्टगण ने कराया था। अगला हमारा पच्चीसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बागनाथ मंदिर का निर्माण था जीर्णोद्धार किसने कराया था? तो ये लक्ष्मीचंद ने कराया था बागनाथ मंदिर का निर्माण तथा जीर्णोद्धार, ठीक है। बागनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? बागेश्वर में स्थित है, आप सभी लोगों को पता होगा। कब कराया था? सोलह सौ दो ईस्वी में कराया था, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगला है छब्बीसवां क्वेश्चन, बैजनाथ मंदिर का निर्माण कहाँ करा, किसने कराया था? तो ये कहाँ स्थित है दोस्तों? बागेश्वर में स्थित है। इसका निर्माण किसने कराया था? ललित पुत्र भूदेव ने कराया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन थे दोस्तों। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी प्लीज अपना फीडबैक दीजिएगा। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन करने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ ये वीडियो मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि मैं आगे ऐसी वीडियोज़ बनाऊं या ना बनाऊं, क्योंकि मैं इसका सेकंड पार्ट लाने की सोच रहा हूं। अगर आप लोगों को ये वीडियोज़ अच्छी लगेगी तो आप प्लीज़ मुझे बताइएगा। Thank you.